Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे मूंगफली की चिक्की। ये बहुत ही टेस्टी होती है। सर्दियों के मौसम की ये खास मिठाई है और ये बहुत जल्दी और बहुत आसानी से बन जाती है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें, जिससे मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने ये रोस्टेड मूंगफली ली है, जिनके छिलकों को मैंने उतार दिया है और इन्हें अच्छे से साफ कर लिया है। जितनी मैंने मूंगफली ली है उतना ही मैंने गुड़ लिया है। गुड़ के मैंने छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। तो अब हम इसे कढ़ाई में डालेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे चलाएंगे। इसमें एक चम्मच घी डाल देंगे। घी डालने से ये चिपकेगा नहीं और बहुत अच्छे से ये मेल्ट होगा। तो हम इसे लो फ्लेम पर मेल्ट करेंगे। देखिए थोड़ा-थोड़ा सा ये मेल्ट होने लगा है। इसी तरह हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। इसमें जो गुड़ के छोटे-छोटे टुकड़े दिख रहे हैं, इन्हें हम चलाते हुए तोड़ते रहेंगे, जिससे गुड़ आसानी से मेल्ट हो जाएगा। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। तो देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। हम इसे दो मिनट के लिए और चलाएंगे। इसे चलाते हुए हमें दो मिनट हो गए हैं। गुड़ भी फूला फूला दिखाई दे रहा है। तो अब हम इसे चेक करेंगे। देखिए गुड़ काफ़ी अच्छे से फूल गया है। अब हम इसे चेक करने के लिए एक कटोरी में पानी लेंगे और पानी में हम इसे डालकर देखेंगे। ये देखिए, अब हम इसे आपको दिखाते हैं। देखिए गुड़ अच्छे से टूट रहा है। ये बिल्कुल अलग-अलग टूट रहा है, मतलब हमारा गुड़ अच्छे से पक गया है। अगर ये खिंचे तो इसका मतलब थोड़ा और चलाना है, लेकिन ये खिंच नहीं रहा बल्कि अच्छे से टूट रहा है, बिल्कुल अलग-अलग। तो ये बिल्कुल तैयार हो गया है। इसी स्टेज पर हम इसमें मूंगफली के दाने डाल देंगे और इन्हें अब हम बहुत जल्दी-जल्दी मिक्स करेंगे। गैस बंद कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक थाली में हमने घी लगाकर पहले से तैयार कर लिया है, तो आप पहले से ही थाली को तैयार करके रखें। अब हम इसे थाली के ऊपर डालेंगे। ये काम हमें बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ेगा, नहीं तो हम इसे अच्छे से शेप नहीं दे पाएंगे। तो इसे हम अच्छे से जल्दी जल्दी से फैलाएंगे।
घी लगी हुई चम्मच से हम इसे फैलाएँगे, जिससे ये चिपकेगा नहीं और आसानी से ये अच्छे से फैल जाएगा। और हम बेलन पर भी अच्छे से घी लगाएँगे और इसे पतला पतला करके बेलेंगे। घी लगाने से ये बेलन पर चिपकेगा नहीं। जितना पतला आपको ये बनाना है, आप अपने हिसाब से उतना पतला इसे बेल लें। तो देखिए, मैंने इसे बेल कर तैयार कर लिया है। अब हम इस पर कट के निशान अभी लगा देंगे। जिस शेप में हम इसे काटेंगे वो शेप हम इसे अभी दे देंगे। ठंडा होने के बाद ये कटेगा नहीं, तो हम इस पर अभी ये कट के निशान लगा देंगे। मैं इन्हें स्क्वायर शेप में काट रही हूँ, आप अपनी पसंद की शेप में इसे काट सकते हैं। अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये ठंडी हो गई है तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए, हमारी मूंगफली की चिक्की बनकर तैयार है। कितनी बढ़िया चिक्की बनकर तैयार हुई है ना। आप इसे बहुत आसानी से और बहुत जल्दी बना सकते हैं, तो आप इसे ट्राई ज़रूर करें। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन पर भी प्रेस ज़रूर कर दें, जिससे मेरी आने वाली हर नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।